So the question is, two charges of 5q and minus 2q are situated at the points 3a comma 0 and minus 5a comma 0 respectively. The electric flux through a sphere of radius 4a having the origin at. तो भैया आपसे फिर से इलेक्ट्रिक फ्लक्स पूछा है, तो पहले तो ये बना लीजिए कि चार्जेस आपके कहाँ कहाँ हैं। पहले तो है 5q माइनस 2q, कहाँ है ये भैया? 3a comma 0, तो एक्स एक्सिस पर है भैया क्योंकि वाई एक्सिस 0 है। 3a हमने मान लिया कि ये ए है, ये 2a है और ये 3a है, तो यहाँ पर आपका आ गया 5q, ठीक। और माइनस टू क्यू कहाँ है? Minus five A comma zero, तो ये भी एक्सिस पे है। ये minus A minus two A minus three A minus four A minus five A, तो ये आ गया माइनस फाइव ए पे कितना है भैया हमारा? माइनस टू क्यू, उसको थोड़ा यही मान लेते हैं भैया। ये माइनस फाइव ए अपना कितना आ गया इस पर? माइनस टू क्यू। आपसे पूरा electric flux through a sphere of radius four A, तो बेटा फोर ए यहाँ कहीं आएगा और फोर ए इसमें मान लीजिए कहीं यहाँ पर आ गया है ना, तो इसका एक स्पेयर बनाइए, तो ये एक फोर ए का स्पेयर बन गया। इसके अंदर कितना फ्लक्स होगा? तो बेटा ये तो गॉस लॉ से सिंपल हो गया ना। फ्लक्स क्या होता है? Q inside divide by epsilon naught. तो इस स्पेयर के अंदर कौन सा चार्ज आया भैया? टू क्यू तो बाहर हो गया, तो इससे तो कोई फ्लक्स नहीं आएगा, सिर्फ इसी से फ्लक्स आएगा। तो ये कितना है? Five Q divide by epsilon naught. ये कौन से ऑप्शन में है भाई अपने पास? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है।